नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 24 सितंबर 2020 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर, वार के स्वामी देवगुरु बृहस्पति को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के पंचांग की। आज गुरुवार है, अधिक आश्विन मास शुक्ल पक्ष की आज अष्टमी तिथि है, जो रात्रि में सात बजकर के एक मिनट तक है और इसके पश्चात नवमी तिथि है। मूल नक्षत्र है सायंकाल छह बजकर के दस मिनट तक और इसके पश्चात पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र है। सौभाग्य योग विष्टिकरण है। बात हो गई पंचांग की। चंद्रमा आज धनु राशि में रहेंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के पच्चीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के चौदह मिनट तक का होगा। वही राहुकाल दिन में एक बजकर के तीस मिनट से तीन बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहुकाल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। नक्षत्र चर्चा जारी है। आज किस नक्षत्र की बारी है ये जानेंगे दिव्य महाप्रयोग में। तो दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। मंगल मेष राशि में संचरण कर रहे हैं और राहु वृषभ राशि में। शुक्र का संचरण कर्क राशि में जारी है। सूर्य कन्या राशि में संचरण कर रहे हैं तो वहीं बुध तुला राशि में। केतु का संचरण वृश्चिक राशि में जारी है तो वहीं देवगुरु बृहस्पति चंद्रमा के साथ गज केसरी योग का निर्माण करते हुए धनु राशि में संचरण कर रहे हैं और शनिदेव मकर राशि में संचरण कर रहे हैं। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं।
कल चर्चा रोहिणी नक्षत्र की हुई थी। जैसा कि मैंने कहा था कि नक्षत्र कौन सा होगा यह पूर्व में तय नहीं होगा। तो आज बारी है रेवती नक्षत्र की। अगर आपका जन्म रेवती नक्षत्र में हुआ है तो आप अपने ऊपर अपने स्वभाव से इस नक्षत्र के प्रभाव को जोड़कर देख सकते हैं, जो कि शत प्रतिशत सही होने वाला है। रेवती नक्षत्र, इस नक्षत्र के स्वामी वैसे तो बुध हैं। मीन राशि में यह नक्षत्र आता है। राशि स्वामी देवगुरु बृहस्पति होते हैं। फलतः इस नक्षत्र में जन्मे जातक सच्चरित्र होते हैं, माता-पिता की सेवा करने वाले होते हैं, बुद्धिमान होते हैं और विशेषकर साधु स्वभाव के होते हैं। अर्थात साधु का अर्थ गेरुआ पहनने वाला नहीं, सज्जन, दूसरों का भला कैसे हो यही उनका स्वभाव होता है। तेज वाणी, कड़वी वाणी, मुंह पर बोलने वाले होते हैं, परंतु मित्रों के मध्य, अपनों के मध्य, दोस्तों के मध्य सदा ही इन्हें आनंद मिलता है, खुश रहने वाले होते हैं। यानी चार लोग इनको मिल जाएं तो वहां बड़ा इनको संतुष्टि मिलेगी। शरीर से भी देखा जाए तो पुष्ट और निरोगी ही होते हैं, कोई विशेष सेहत से परेशान नहीं होते, साहसी होते हैं। एक और बात, सर्वप्रिय तो होते ही हैं, धनवान भी होते हैं। इनकी कमियां क्या है वो भी मैं आगे बताऊंगा आपको। पुत्रवान होते हैं, यानी संतति वगैरह को लेकर के भी कोई चिंता नहीं। मेधावी और कुशाग्र बुद्धि के होते हैं, यानी तीक्ष्ण बुद्धि, बुद्धि बहुत तेज होती है। एक और बात, ये अच्छाई भी और बुराई भी सलाह देने में सदैव आगे रहते हैं। मौका मिला नहीं कि आपको दो बात बता जाएंगे, आप ऐसे करिए तो अच्छा होगा। स्वभाव वैसे सौम्य होता है, अगर इनको लगे कि सामने वाला मेरा सम्मान नहीं करता तो उससे अलग होने में इनको देर नहीं लगता। और निश्चय वाला होते हैं, यानी दृढ़ निश्चय होता है इनका, तय कर ले कि मुझे अब यह करना है तो करते हैं। परंतु यहीं पर जहां निश्चय शब्द मैंने लाया, एक कमी होती है। क्योंकि देखा जाए तो इस नक्षत्र में ये जो राशि निर्माण हो रहा है, देवगुरु की राशि का निर्माण हो रहा है और बुध इस नक्षत्र के स्वामी होते हैं। फलस्वरूप ये जातक प्रतिभाशाली और अच्छे व्यापारी होते हैं। कवि, लेखक, पत्रकार, निबंधकार, उपन्यासकार, यानी लेखन के क्षेत्र में भी इनकी रुचि बहुत ज्यादा होती है। इस क्षेत्र में इनके पास दिलचस्पी भी होती है और ये ऐसा काम कर सकते हैं। पर कमी कहां है?
कमी है कि इतने सारे गुणों के बावजूद, इतनी सारी अच्छाइयों के बावजूद इनका मन बहुत भटकता है, ये स्थिर नहीं रह पाते, कभी कुछ कभी कुछ, ये हमेशा जो परिवर्तन करते रहते हैं, स्थिर जो नहीं रहते, इसके चलते कहीं ना कहीं जीवन काल में इनको दिक्कतों का सामना करना पड़ जाता है। स्थिर स्वभाव न होने के कारण, भटकाव के कारण ये जिस सफलता के मुख्य हकदार हैं, जो इनको मिलना चाहिए, ये उससे सदैव वंचित रह जाते हैं। यानी एक कमी इनके सभी गुणों पर भारी पड़ने वाला होता है। तो अगर आप रेवती नक्षत्र में जन्मे हैं तो ये सारे गुण आपके अंदर हैं, परंतु एक कमी है भटकाव का, इस पर अंकुश लगाइए। वैसे तो 32वें वर्ष के बाद ही इनका भाग्य पूर्ण साथ देने लगता है, यानी 32 वर्ष अपने जीवन के पूर्ण करें, वहां के बाद इनका भाग्य पूर्णतः इनके साथ होता है। परंतु सफलता में कई बार देरी इनको हो जाती है, जो कि कई लोग कहेंगे कि हां मुझे इतना नहीं मिल पाया, कारण मन अशांत, अस्थिर या भटकाव, किसी एक जगह पर न रुक पाना। तो अगर आप टिक जाएं, रुक जाएं, तो आपका जो स्वभाव है, आपके जो सद्गुण हैं, हो नहीं सकता कि आपको बुलंदी न दे दें। आपके सद्गुण आपको सदैव बुलंदी देने वाले हैं। अब चलते हैं राशिफल की ओर। कल किस नक्षत्र की बारी होगी यह बात तो हम कल ही जानेंगे। मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? गोचर कुंडली में चंद्रमा भाग्य भाव में संचरण कर रहे हैं और देवगुरु बृहस्पति के साथ गज केसरी योग का निर्माण करते हुए, फलतः दिन बेहद खास, बहुत बढ़िया और भाग्य प्रदायक है। अपनी महत्वाकांक्षा पूर्ण करने के लिए आप जो करना चाहते हैं प्रयत्न करिए, सफलता आपको मिलेगी। पहल कीजिए, प्रयत्न करिए, कोशिश कीजिए, सफलता आपसे ज्यादा दूर नहीं है। अगर अपने बारे में कोई महत्वपूर्ण फैसला जो बहुत दिनों से आप नहीं कर पा रहे थे, आज करिए और खुद से करिए, किसी और को उसमें शामिल करने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि आज आपसे बेहतर आपको राय देने वाला कोई नहीं है। आप खुद अपने आप को बहुत बेहतर राय दे सकते हैं। तो जो भी फैसला अपने बारे में करना है करिए। कार्यस्थल पर भी आपको भरपूर महत्व मिलने वाला है, चाहे वो इनकम की बात हो, सेविंग की बात हो, दोनों ही मामले में दिन बढ़िया है। व्यापारियों के लिए भी दिन बहुत बढ़िया, किस्मत का साथ मिल रहा है, नए ऑफर आपको मिलेंगे और निवेश का मन बना रखे हैं तो केवल मन मत बनाइए, निवेश कीजिए, भाग्य का साथ लीजिए। सोचे हुए कार्य प्रारंभ करने के लिए आज से बेहतर दिन नहीं मिलेगा, सो जो भी कार्य प्रारंभ करना चाहते हैं करिए। जरूरत पड़ने पर साथ भी मिलेगा लोगों का, साथ के लोगों का, उत्साह के दम पर, उम्मीद के दम पर, आत्मविश्वास के दम पर, अपनी मेहनत के दम पर आप जोखिम भी लेना चाहते हैं तो बस आगे बढ़कर के ले लीजिए। खुद को सिद्ध करने का, खुद को जताने का, अपना स्थान समाज में बनाने का एक महत्वपूर्ण अवसर है। प्यार का इजहार कर सकते हैं, दाम्पत्य जीवन सुखद और दूसरों के भरोसे आज नहीं रहना, इस बात का ख्याल रखिएगा। लव लाइफ में अगर कोई गलतफहमी है तो उसे दूर करने का प्रयत्न करिए और विशेषकर जिद मत करिएगा अपने स्वभावानुसार, क्योंकि जिद से ही आपको आज हर मामले में नुकसान होगा, चाहे वो प्रेम संबंध हो या कार्यक्षेत्र। विद्यार्थी बेहद सफल हैं आज, बहुत बढ़िया है दिन। मेहनत आप करेंगे, नतीजे जो भी आपको मिलेंगे वो संतुष्टि देने वाले होंगे और सेहत कहीं से कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी थी भी वो दूर हो जाएगी। केसर का तिलक आज अपने माथे पर लगाइएगा। लकी अंक आपके लिए आज पांच, लकी कलर आपके लिए आज बादामी और निवेश के बारे में मैं बता चुका हूं, कर सकते हैं। वृषभ की बात अगर हम करें तो जरूरत पड़ने पर आपको मदद मिलेगी और आज मदद लेने से पीछे मत हटिएगा, अपना विचार साफ रखिए। ऐसा नहीं है कि यह मन में विचार रखिए कि सामने वाले से एक बार काम निकल जाए फिर तो इसको मैं पहचानूंगा नहीं, यह सोच आज दूर रखिएगा। मेहनत का नतीजा तभी मिलेगा जब आज अपना मन उदार रखेंगे, खुला रखेंगे। नए रास्ते स्वतः ही आपको मिलते चले जाएंगे और कार्यस्थल पर अपनी जिम्मेवारियों को निभाने में आप पूरी तरह से सफल भी होंगे। काम पूर्ण होने वाला है, कहीं किसी काम में कोई रुकावट नहीं है और कोई बड़ा फैसला करने वाले हैं तो जरा रुकिए, जो कार्य चल रहा है जैसे चल रहा है वैसे चलने दीजिए। प्रेमी से आज कोई सरप्राइज उपहार आपको मिलने वाला है। प्रेम संबंध के मामले में दिन बढ़िया, बल्कि प्रेमी के साथ कोई पुराना मतभेद है तो उसे दूर करिए। नौकरी पेशा है, व्यापारी हैं, प्रेमी हैं, दाम्पत्य जीवन में हैं, आप वृषभ राशि के हैं तो आज बहस में फंसिएगा मत। मैं शब्द बोल रहा हूं, उसको शब्द पर ध्यान दीजिए, बहस में फंसना नहीं है, अर्थात बहस जहां होता है वहां फंस जाएंगे आप, बहस से दूर रहिए। विद्यार्थियों के लिए दिन ठीक ठाक है। सेहत के मामले में सावधानी बेहद जरूरी है और आंखों में जलन की शिकायत हो सकती है, सो अपनी आंखों का ख्याल रखिए। और आज चने का दान अथवा चने की दाल का दान आपके लिए बेहद फायदेमंद होगा, तो आप इसे दान कर सकते हैं आसपास कोई मंदिर में। लकी अंक आपके लिए चार, लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू। निवेश ना करें। मिथुन के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? रोजमर्रा के जितने भी आपके काम हैं, आज पूरे दिन का एक चार्ट बना लीजिए कि मुझे क्या क्या करना है, कौन से काम है जिन्हें पूर्ण करना है। एक और बात, काम कोई भी नहीं रुकेगा जिस कार्य की आपने लिस्ट तैयार कर ली है। मेहनत करिए, सहयोग चाहिए वो मिलता चला जाएगा, काम आपके बनते चले जाएंगे। विशेषकर पैसे को लेकर, लेकर के अगर चिंता थी, परेशान थे, धन के मामले में कोई परेशानी थी, तो अब धैर्य रखिए, परेशानी जल्दी ही खत्म होने वाली है। धन के मामले में कुछ अच्छा बदलाव होने जा रहा है। नौकरी पेशा है तो ऑफिस में कोई बड़ा कार्य आपको मिल सकता है, कोई बड़ी जिम्मेवारी आपको मिल सकती है, करियर में कुछ बड़े बदलाव होने जा रहे हैं। आप इन बद-, इस बदलाव का फायदा उठाइए, इस समय का लाभ उठाइए, इस अवसर का लाभ उठाइए।
कई मामलों में आज आपके सीनियर भी आपसे सलाह लेंगे। पुरानी जो भी समस्याएं हैं आपकी खत्म हो जाएंगी। मूड आज आपका बहुत बढ़िया रहने वाला है, खुशनुमा रहने वाला है और कार्यक्षेत्र में उन्नति तो होगी ही होगी, फायदा मिलेगा ही मिलेगा। बस एक बात का ख्याल रखिएगा, कोई कागजात साइन करना है नई नौकरी से संबंधित तो जरा एक बार उसे पढ़ लीजिएगा, समझ लीजिएगा। पुनः बता दूं, व्यापारी वर्ग, नौकरी पेशा दोनों के लिए कार्यक्षेत्र में दिन बढ़िया है। कुछ नया भी शुरू करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। नए लोगों से मुलाकात करने वाले हैं, कोई अनुबंध करने वाले हैं, कोई डील है, हो, हो जाएगा, आगे बढ़िए आप। किसी भी तरह के संबंध में जहां परेशानी थी वहां परेशानी दूर होकर के संबंध में मजबूती आएगी। बड़ी खरीदारी जैसे वाहन खरीदना, जमीन इत्यादि, आज बड़ी खरीदारी मत करिएगा। लव लाइफ के लिए दिन बढ़िया है। जीवन साथी से, प्रेमी से आपको सहयोग और सुख मिलने वाला है और किसी भी तरह के सामाजिक कार्यक्रम में शामिल होने से बचिए। विद्यार्थियों को करियर में बहुत जबरदस्त सफलता मिलने वाली है, ग्रोथ मिलने वाला है, उछाल मिलेगा और सेहत में कहीं कोई परेशानी नहीं, दिन ताजगी और स्फूर्ति भरा है, सेहत के मामले में कहीं कोई दिक्कत नहीं। आज घी का दान करना आपके लिए सबसे बेहतर होगा। लकी अंक आपके लिए आज चार, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। निवेश आप कर सकते हैं, परंतु धैर्य और जानकार की राय से करें तो बहुत अच्छा होगा। कर्क की बात कर लें तो जो भी आपके खास कार्य हैं जिन्हें आप पूरा करने, करना चाहते थे, प्लानिंग के साथ करिए, योजनाबद्ध ढंग से करिए, सब कुछ पूरा हो जाएगा। कोई ऐसी योजना मत बनाइए जिसमें जोखिम हो। धैर्य के साथ काम करना है। दिन जहां कुछ अच्छा करेगा वहां परेशानियां भी आएंगी। हर मामले में छोटी-छोटी परेशानियां आएंगी, रोड़े आते रहेंगे, विघ्न और बाधा उपस्थित होती रहेगी। परंतु अगर आप टिके रहे, धैर्य के साथ काम करते रहे तो आपको बड़ा फायदा होगा। नौकरी पेशा लोग अधिकारियों से आज परेशान रहेंगे। अधिकारी वर्ग परेशानी का कारण बनेंगे। किसी को उधार मत दीजिएगा, उधार देना आज आपके लिए बिल्कुल ठीक नहीं है। और वाहन चलाने में लापरवाही नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वाहन चलाने में चोट चपेट की घटना घटित हो सकती है। जीवन साथी से आज आपको सहयोग मिलने वाला है। प्रेमी के साथ संबंध मधुर हो सकता है, थोड़ा समय प्रेमी के साथ आज बिताएंगे और बीती बातों को भूलने की कोशिश करेंगे। अगर कोई मतभेद, कोई परेशानी हो गई थी, वो दूर करने की कोशिश करेंगे। और विद्यार्थी नए सिरे से लग जाएं पढ़ाई के लिए। विद्यार्थियों के लिए समय बहुत अच्छा है। सेहत के मामले में देखा जाए तो जरा सावधान रहना होगा, क्योंकि पुराने रोग परेशान करेंगे। आज घर के छत पर पक्षियों के लिए दाना डाल दीजिएगा, इससे आपको अच्छा लाभ मिलेगा, बढ़िया रहेगा। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए आज हरा और निवेश आप ना करें। सिंह की अगर हम बात कर लें तो करियर में आगे बढ़ने का मौका आपको मिलेगा। योजना बनाइए और आगे बढ़ जाइए। कोई भी योजना बनाएं उससे बड़ा फायदा होगा। यानी कोई बड़ी योजना है, कोई बड़ा कार्य आप करने की बहुत दिनों से सोच रहे थे, आज करिए। करियर में कुछ बदलाव करना चाहते हैं तो करिए, आपकी समझदारी का आपको फायदा मिलेगा। और व्यापारी हैं तो व्यापार के मामले में भी समय बहुत बढ़िया है, अनुकूल है।
योजनाबद्ध ढंग से आप काम करते हैं तो व्यापार में आज सफल रहेंगे। कोई परेशानी थी, कोई संशय था, वो दूर हो जाएगा, बल्कि कोई संशय है तो पार्टनर से बातचीत करके आप दूर कर सकते हैं। यह पार्टनर आपका जीवन साथी भी हो सकता है और व्यापारिक पार्टनर भी आपका कोई शुभ चिंतक भी हो सकता है। आज किसी से आपको बहस नहीं करना। लव लाइफ में सावधानी रखिएगा क्योंकि बहस यहीं पर होने वाली है। दाम्पत्य जीवन सुखद और विद्यार्थी वर्ग का आज पढ़ाई में मन लगेगा। विशेषकर मेडिकल फील्ड के जो विद्यार्थी हैं उनके लिए दिन बहुत बढ़िया है और जरूरत पड़ने पर आपका कोई मित्र आपके लिए मददगार साबित होगा। मेहनत करने से आपको सफलता मिलेगी। और सेहत के मामले में अगर हम बात कर लें तो सेहत में वैसे कोई विशेष परेशानी नहीं है, खाने पीने का जरा ध्यान रखिएगा, पेट से संबंधित कुछ परेशानी हो सकती है। दही का दान करना आज आपके लिए बेहद फायदेमंद है। लकी अंक आपके लिए आज नौ, लकी कलर आपके लिए आज सिंदूरी और निवेश कर सकते हैं। कन्या की अगर हम बात करें तो आज जहां भी आप रहेंगे तारीफ होगी आपकी, सम्मान मिलेगा आपको, चाहे वो साथ के लोग हों या आसपास के लोग, जो भी हों, उनके बीच आपकी इज्जत आज बनेगी और बढ़ेगी। कम बोलिएगा और सुनिएगा ज्यादा, कौन क्या कहना चाहता है। एक और बात, जब सम्मान मिल रहा हो तो अपनी ही बात सब पर थोपते चले जाना ये ठीक नहीं होता। आसपास के लोगों से सहानुभूति बनाइए, कोई परेशान है तो उसकी मदद कीजिए। कार्यस्थल पर आपको अधिकारियों से सहानुभूति और मदद मिलती रहेगी। हर मामले में धैर्य बनाए रखना जरूरी है। एक बात बता दूं, वैसे तो दिन सभी प्रकार से बढ़िया दिखाई पड़ रहा है, परंतु घर का माहौल अगर खराब हुआ तो बहुत कुछ बिगड़ेगा। सो प्रयास यही रखिएगा कि घर का माहौल आज न बिगड़े। हर मामले में सफल होंगे। व्यापारी हैं तो अचानक फायदे की स्थिति दिखाई पड़ रही है और पैसों से संबंधित कोई महत्वपूर्ण मसला है, कोई सौदा है, वो पूर्ण होने वाला है। अचल संपत्ति से संबंधित कोई सौदा जो बहुत दिनों से लटका पड़ा था वो बनेगा। कोई बड़ा फैसला करने वाले हैं, जैसे अचल संपत्ति से संबंधित कोई फैसला हो तो गया, परंतु मैं कहूंगा कि अभी उस पर विराम लगा करके रखिए, अभी कुछ दिन दीजिए और उसको, यानी बहुत बड़ा फैसला लेने के लिए दिन आज का ठीक नहीं है। पारिवारिक संबंध को मधुर बना करके आपने रखा तो समझ लीजिए हर मामले में दिन बढ़िया बीतेगा। प्रेमी के साथ भी संबंध में अगर कोई कटुता है, मतभेद, गलतफहमी, उसे दूर करने की कोशिश कीजिए, सफलता मिल जाएगी और विद्यार्थी कड़ी मेहनत से सफल होंगे, यानी मेहनत कीजिए। सेहत के मामले में आज बस सावधान रहना है, चोट चपेट की घटना घटित हो सकती है। वैसे सेहत में कोई विशेष परेशानी नहीं है। मदार पुष्प अगर आप भोलेनाथ को आज अर्पित करें तो आपको बेहद फायदा मिले। लकी अंक आपके लिए आज पांच, लकी कलर आपके लिए आज ग्रे। निवेश आप आज ना करें। और तुला के लिए देखा जाए तो दिन अच्छा है, कुछ नया करने की सोच रहे हैं, नई शुरुआत करना चाहते हैं, जरूर करिए। संबंधों में अगर परेशानी है, जैसे पिता के साथ मतभेद है, छोटे भाई बहनों के साथ मतभेद है या किसी दोस्त के साथ तू तू मैं मैं हो गई है, तो इसे दुरुस्त करने का प्रयत्न करिए। संबंध को मजबूत और मधुर बनाने की कोशिश करिए। नौकरी पेशा है तो कार्यस्थल पर दिन भर आज काम थोड़ा ज्यादा रहेगा, लेकिन एक बात तय है, आपके काम की तारीफ होगी सबके सामने। आपकी मेहनत से, भाग दौड़ से, प्रयत्न से हर मामले में सफलता मिलेगी। आपके सभी फैसले आज सही होने वाले हैं। पार्टनरशिप में व्यापार करते हैं तो बेहद फायदा मिलने वाला है। पैसों के भुगतान में लापरवाही नहीं करना, धन के मामले में जरा सावधान रहिएगा और आज अपना ध्यान जरा अपनी जीवन साथी की ओर लगाइए। जीवन साथी परेशान हैं, वो आपसे नाराज हैं तो उन्हें मनाइए, दाम्पत्य जीवन को सुखद बनाइए। इससे क्या होगा, आपको शांति मिलेगी, काम में मन लगेगा। घर में कलह मचा हो तो आप बाहर सफल नहीं हो सकते। विद्यार्थियों का आज समय खराब होने वाला है, मन पढ़ाई में नहीं लगेगा, मूड ही नहीं लग बनेगा पढ़ाई करने का। अब देख लीजिएगा, विद्यार्थियों के लिए मूड शब्द का इस्तेमाल तो होना नहीं चाहिए, क्योंकि आपके लिए विचार ही नहीं हो सकता मूड का। पढ़ाई का मतलब सिर्फ पढ़ाई होता है। सेहत को लेकर के जरा सावधान रहिए और जो लोग जोड़ों में दर्द से परेशान रहते हैं उनकी परेशानी आज बढ़ेगी। मिश्री का दान आज बहुत बढ़िया रहेगा आपके लिए, तो मंदिर में जाकर के मिश्री का दान करिए। लकी अंक आपके लिए आज नौ और लकी कलर आपके लिए आज कत्थई है और निवेश जानकार की राय से कर सकते हैं। वृश्चिक की बात कर लेते हैं। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? नया ऑफर मिलेगा। अब यह आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप उस परिस्थिति को समझिए, देखिए ये ऑफर आपके लिए कितना शुभ है, ये ऑफर आपके लिए कितना बढ़िया है। कोई अच्छी खबर आपको मिल सकती है। कार्यस्थल पर अपनी बातों से आप सभी को प्रभावित कर लेंगे, ऐसा कोई नहीं जो आज आपसे प्रभावित न हो। और आज की बात किसी से शेयर मत कीजिएगा और प्रेमी से मन की बात कहना चाहते हैं तो आज से बढ़िया समय आपको नहीं मिलेगा। लव पार्टनर आपकी पहल का इंतजार कर रहा है, आप बस आगे बढ़ करके प्रपोज करिए। प्रेम संबंध के लिए दिन बहुत बढ़िया, दाम्पत्य जीवन भी बहुत बढ़िया, जीवन साथी का सहयोग और प्रेम, और इससे जो भी नतीजा आपको मिलने वाला है बहुत श्रेष्ठ नतीजा आपको प्राप्त होने वाला है। और विद्यार्थियों के लिए दिन बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया। टीचर अगर ऑनलाइन पढ़ाई आप करते हैं तो आपसे खुश रहने वाले हैं। और सेहत के मामले में विशेषकर यात्रा इत्यादि से आपको बचनी है, यात्रा से आपको नुकसान होने वाला है, सेहत बिगड़ सकती है, संभल करके रहिए। आज अन्न का दान, सूखा अन्न, इसका दान करना आपके लिए बढ़िया रहेगा। लकी अंक आपके लिए आज एक, लकी कलर आपके लिए आज काला। निवेश आप कर सकते हैं। धनु की बात कर लें तो व्यापार में कुछ नया करने का अगर विचार बन रहा है तो ठीक है, आगे बढ़िए। दिमाग में अगर कोई योजना चल रही है तो इस पर आगे बढ़िए, काम करिए, आपको सफलता मिलेगी। धन के मामले में दिन बढ़िया दिखाई पड़ रहा है और यात्रा की स्थिति बन रही है।
नौकरी में अगर बदलाव के बारे में सोच रहे हैं तो पहले जानकार की राय ले लीजिएगा, अपने शुभ चिंतकों से अवश्य बातचीत कर सकिए, कर लीजिएगा। शेयर मार्केट में आज निवेश मत कीजिएगा, आज आप धीरज नहीं रख सकेंगे और फलतः आपके पैसे बर्बाद हो जाएंगे। लव पार्टनर की भावनाओं की अनदेखी करेंगे तो निसंदेह परेशान रहेंगे। दाम्पत्य जीवन सामान्य और विद्यार्थी वर्ग जल्दबाजी में कोई फैसला न लें। पढ़ाई के मामले में वैसे दिन अच्छा है, परंतु शिक्षा से संबंधित कोई बदलाव करने वाले हैं तो कोई बड़ा फैसला, कोई जल्दबाजी में फैसला मत लीजिएगा, इससे नुकसान होगा। और सेहत के मामले में देखा जाए तो सिर दर्द की स्थिति बनी हुई है, थोड़ी थकान रहेगी। आज राह चलते किसी व्यक्ति की आप अगर मदद कर सकें, अब जरूरी नहीं कहां ढूंढते फिरे कि कौन मदद मांग रहा है, पर ऐसा कोई मिल जाए तो आप मदद कीजिएगा। राहगीर की मदद से आज आपको फायदा मिलने वाला है। लकी अंक आपके लिए सात, लकी कलर आपके लिए आज सफेद। निवेश ना करने की सलाह मैंने दी है। और मकर की बात कर लें तो यात्रा आज आपके लिए बेहद जरूरी है। अगर कोई यात्रा है तो उसे पूरा करिए। यात्रा से आपको सफलता मिलने वाली है, यात्रा से आपके काम बनने वाले हैं। परिवार का माहौल भी बढ़िया है। नौकरी हो या आपका निजी जीवन, हर मामले में आज आपको संतुलन बिठा करके रखना है। संतुलन बिठाने से ही आपको सफलता मिलेगी। हालांकि कार्यस्थल पर कामकाज थोड़ा ज्यादा होगा और व्यापारी हैं तो व्यापार में किसी भी प्रकार का जोखिम नहीं लेना, जोखिम भरा फैसला आज आप बिल्कुल मत लीजिएगा। खर्च की अधिकता दिखाई पड़ रही है और किसी के साथ किसी भी तरह की जोर जबरदस्ती करना, जिद करना, किसी को नीचा दिखाना, अभद्र भाषा का प्रयोग करना, इससे आपको मुश्किल होगी। प्रेम संबंध की शुरुआत हो सकती है, विवाह का प्रस्ताव भी आपको मिल सकता है और किसी पुरानी चिंता से जूझ रहे तो, रहे थे तो मुक्ति मिलेगी। विद्यार्थियों के लिए दिन अच्छा, सफलतादायी है दिन, उत्साह बना रहेगा, मन पढ़ाई में लगेगा। और सेहत के मामले में अगर देखा जाए तो कहीं कोई दिक्कत नहीं। आज चने की दाल का दान मंदिर में जाकर के करिएगा, फायदा मिलेगा। लकी अंक आपके लिए आज छह, लकी कलर आपके लिए आज केसरिया है। निवेश ना करें। कुंभ की बात कर लें तो आज शुभ है दिन, शुभ फल प्रदायक है दिन, सभी तरह से बढ़िया है दिन। जहां धन लाभ की स्थिति बन रही है वहीं कार्य बनने से आपको खुशी और संतुष्टि मिलेगी। साथ के लोगों से मदद मिलने वाला है तो वहीं आज किसी अनजान की मदद आप करेंगे। पूर्व से चली आ रही कोई परेशानी, कोई समस्या सुलझने वाली है। बस एक बात का ख्याल रखिएगा, आज किसी के कड़वे शब्दों में प्रयोग बात मत करिएगा, कड़वी वाणी का प्रयोग मत करिएगा, अपने स्वभाव में उग्रता मत लाइएगा। व्यापारियों के लिए लाभ की स्थिति बनी हुई है, निवेश से उत्तम लाभ होने वाला है। सो शेयर मार्केट में आज लाभ ही लाभ है, विचार करके अवश्य निवेश करिए और बाहर का खाना तो आज भूलकर भी मत खाइए। दाम्पत्य जीवन सुखद, प्रेम संबंध में मधुरता और मजबूती भी आएगी। और बात अगर हम विद्यार्थियों की करें, बहुत बढ़िया है दिन। करियर में अच्छा उछाल मिलता दिखाई पड़ रहा है, कोई इंटरव्यू है या कोई ऑनलाइन परीक्षा इत्यादि है तो आज सफलता भरा है दिन। और सेहत की बात अगर कर लें तो सेहत में कहीं कोई परेशानी नहीं, पूर्व से कोई परेशानी थी भी वो दूर हो जाएगी।
भोलेनाथ के मंदिर में जाकर के भोलेनाथ के ऊपर अगर आप मदार पुष्प अर्पित करें तो बेहद फायदा मिले। लकी अंक आपके लिए सात, लकी कलर आपके लिए आज लाल, निवेश कर सकते हैं। और मीन की बात कर लें तो उत्साह आज बना रहेगा। कुछ नया करने की कोशिश आप करते हैं तो जरूर करिए, सफलता मिलेगी। और पारिवारिक मामलों में कोई स्थायी फैसला अगर लेना पड़ रहा है आपको या लेने की आवश्यकता महसूस हो रही है आपको, लीजिए। कार्यस्थल पर आपके प्रस्ताव का समर्थन होगा, हाथों हाथ उसे लिया जाएगा। और नौकरी में अगर पदोन्नति के लिए आप तैयार हैं या पदोन्नति की स्थिति है तो होने वाली है या ऐसी कोई सूचना मिलने वाली है। किसी भी तरह के निवेश के लिए अच्छा है समय पर जानकार की राय से। बिना जानकारी इधर की बात उधर करना बेहद मुश्किल में आपको डालेगा और जीवन साथी के साथ संबंध में मधुरता नहीं बनाते तो मुश्किल में पड़ेंगे। परिवार से सहयोग और परिवार के सहयोग से ही किसी खास कार्य में सफलता। विद्यार्थी वर्ग को सफलता दिलाने वाला है दिन। मन पढ़ाई में लगेगा, मेहनत होगी और उसका पूरा पूरा फायदा मिलेगा। प्रेम संबंध के लिए भी दिन बढ़िया, दाम्पत्य जीवन ठीक है, उसे और बढ़िया बनाना होगा। दंत रोग से अगर आप ग्रसित रहे हैं या मुंह में छाले आपको पड़ते हैं होते हैं तो यह परेशानी आज बढ़ेगी। एक उपाय है, मंदिर में किसी भी तरह के लाल वस्तु का दान, जैसे लाल कपड़ा, लाल चंदन इत्यादि का जाकर के दान करिए, फायदा मिलेगा। लकी अंक आपके लिए आज तीन और लकी कलर आपके लिए आज लाल है। निवेश आप जानकार की राय से कीजिएगा। तो प्रिय दर्शकों, यह था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।